Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में CTET पेपर टू मैथ को लेकर वीडियो नंबर टू आज हम देखेंगे, जिसमें देखेंगे फ्रैक्शन से रिलेटेड किस तरीके से आपके क्वेश्चंस आपके CTET पेपर टू में पूछे जाते हैं। CTET ही नहीं बल्कि अदर कोई भी टेट का एग्जाम हो, वहाँ पर पेपर टू में इसी तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए आज का टॉपिक जो हमारा है वो है फ्रैक्शन। इससे पहले मैंने डेसिमल की जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दी, किस तरीके से डेसिमल के आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ज़्यादा बेसिक जो इजी थे वो क्वेश्चन नहीं मैंने वहाँ पे किए थे, वो क्वेश्चन पे किए थे जो थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला पार्ट होता है। ओके, तो आप जाके हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हो, CTET पेपर टू मैथ के नाम से आपका प्लेलिस्ट वहाँ पे सेव है। तो नाउ बात करते हैं आज के इस टॉपिक की, फ्रैक्शन की। इस वीडियो में हम नाइन से टेन क्वेश्चन तक देखेंगे। सारे क्वेश्चन ना मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर रखे, जिससे क्या होगा हमारा टाइम भी कम वेस्ट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम यहाँ पे ना फेस कर सकते हैं। ठीक है, मेन थिंग्स क्या है, आता सभी को है बट हमें करना है रिवीजन। रिवीजन करेंगे, साथ साथ कुछ नई चीज़ें हमें यहाँ पे मालूम पड़ेंगी और जिन्हें आता है वेल एंड गुड, नहीं आता वो देखते हुए चलिएगा और आपके जिनको आता है उनकी प्रैक्टिस यहाँ पे हो जाएगी। ठीक है, इसी तरीके के क्वेश्चन ना आपसे CTET पेपर टू में पूछे जाते हैं। ज़्यादा अलग हटके प्रिपरेशन करने की कोई भी आपको ज़रूरत नहीं है। थर्टी मार्क्स का मैथ आता है, फिफ्टीन मार्क्स की आपकी पेडागोगी रहती है और फिफ्टीन में आपको सॉल्व करने वाला पार्ट होता है। वो सॉल्व करने वाला पार्ट हम आपको यहाँ पे करा रहे हैं। ठीक है ना, तो देखिए पहला क्वेश्चन आपका है विच इज़ स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन. जी आपको यहाँ पे चार फ्रैक्शन दे रखे हैं, इसमें से सबसे छोटा जो फ्रैक्शन है वो आपको बताना है। CTET 2019 का ये क्वेश्चन है और पेपर फर्स्ट में हर बार ऐसे क्वेश्चन देखने को आपको मिलता है। तो देखिए करेंगे क्या, सबसे पहले जब भी कंपैरिजन वाली बात आएगी फ्रैक्शन में आपको चेक करना है डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का कहीं जो डिफरेंस है वो सेम तो नहीं है। जैसे कि आपका फ्रैक्शन है सेवन अपॉइंट ट्वेल्व, यानी कि इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना आ रहा है फाइव, इलेवन अपॉइंट सिक्सटीन का भी डिफरेंस फाइव आ रहा है, ट्वेल्व अपॉइंट सेवनटीन का भी डिफरेंस आपका फाइव आ रहा है। ठीक है ना, थर्टी वन अपॉइंट थर्टी सिक्स का भी जो है डिफरेंस आपका सेम आ रहा है, यानी कि फाइव फाइव है। जितने भी आपके यहाँ पे फ्रैक्शन थे उन दोनों न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का जो डिफरेंस था वो आपका सेम आ रहा है। जब ऐसी कंडीशन आपकी बन जाती है, जो नंबर ऊपर सबसे बड़ा होता है वो सबसे बड़ी फ्रैक्शन काउंट होती है, जो सबसे छोटा होता है ऊपर वो सबसे छोटा फ्रैक्शन हो जाता है। यानी कि आपसे पूछा गया था स्मॉलेस्ट, तो सेवन अपॉन ट्वेल्व आपका स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन आपका हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो गया। ठीक है, तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। कहीं कहीं क्या होता है आपके जो डिफरेंस होते हैं वो डिफरेंट होते हैं और आपको समझ नहीं आ रहा होता है क्या करें, तो इस कंडीशन में क्या करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू आपका ये रहा, जैसे मैंने बोला था सारे क्वेश्चन मैंने सॉल्व कर रखे। What is the sum of the largest and the smallest of the following fraction. CTET 2022 का क्वेश्चन है, लगातार ऐसा ही क्वेश्चन सेवनटीन, फोर्टीन, सेवन और सिक्सटीन में पूछा गया था। डिजिटल अलग थी, क्वेश्चन मैंने 2022 का यहाँ पे पिक किया हुआ है। ठीक है ना, रिसेंटली किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछेंगे देख लीजिए। अब देखो ये जो आपके पांच यहाँ पे फ्रैक्शन दे रखे हैं सबका डिफरेंस आपका सेम नहीं है। ठीक है ना, तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, सारे फ्रैक्शन को दो डेसिमल तक हम सॉल्व कर लेंगे। यही हमारा बेसिक है, बेसिक हमें आना चाहिए। ठीक है ना, सबसे पहले हम डिवाइड कर लेंगे सारे फ्रैक्शंस को दो प्लेस तक।
फोर अपॉन नाइन को मैंने लिखा zero point forty four, five point six को zero point eight, seven upon twelve को ज़ीरो पॉइंट फाइव। ऐसे ही हम मैंने क्या किया, चारों पांचों फ्रैक्शंस को सॉल्व कर लिया। हमें पिक करना है सबसे बड़ा और सबसे छोटा, फिर उनको ऐड करके बताना है कितना आंसर आएगा। तो सबसे स्मॉलेस्ट जो है देखिए कौन सा आ रहा है यहाँ पे, ज़ीरो पॉइंट फोर्टी फोर, यानी कि फोर अपॉन नाइन सबसे छोटा हो गया स्मॉल। और लार्जेस्ट की बात की जाएगी zero point eighty three, eighty three सबका रिजल्ट सबसे बड़ा यहाँ पे एट्टी थ्री का ही है, तो यानी कि बड़ा फ्रैक्शन आपका फाइव पॉइंट सिक्स हो गया। अब इन दोनों का एडिशन पूछा, स्मॉलेस्ट प्लस लार्जेस्ट, तो दोनों फ्रैक्शन यहाँ लिख लिए। एडिशन करने के बाद you will get twenty three upon eighteen. इतना सब कुछ हमें आना चाहिए, देखो एडिशन ऑफ फ्रैक्शन आने ही चाहिए। अब देखो जो ऑप्शन है आपका ना वो सी सही हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री अपॉन एटीन। इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, प्रिपरेशन आप इसी तरीके से आप कर सकते हो और करने की ज़रूरत नहीं, हम करा तो रहे हैं आपको, और करनी भी है तो सेम ऐसे ही क्वेश्चन की करिएगा, अदर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड में बोला गया six upon seven, eight upon nine, nine upon ten, seven upon eight में find the difference between the smallest and largest. सबसे बड़ा और सबसे छोटा जो फ्रैक्शन है उनका डिफरेंस यानी कि माइनस कितना आएगा। CTET 2021 और 15 का ये क्वेश्चन हमने लिया है, सेम डिस्टेंस थी, सिर्फ एक ही ईयर वाला मैंने क्वेश्चन लिखा हुआ है, सिमिलर लिखने की ज़रूरत नहीं है ना, ऐसा होगा तो सेम हो ही जाएंगे। फिर से चेक करेंगे इनका डिफरेंस कितना, सेवन और सिक्स का डिफरेंस वन, नाइन और एट का डिफरेंस वन, टेन और नाइन का भी डिफरेंस वन, एट और सेवन का भी डिफरेंस आपका वन हो गया। अगर ऐसी कंडीशन बनती है जो ऊपर सबसे छोटा होगा वो सबसे छोटा हो जाएगा, सबसे बड़ा नंबर जो होगा फ्रैक्शन वो सबसे बड़ा हो जाएगा, यानी कि ऊपर नाइन सबसे बड़ा है तो लार्जेस्ट नाइन अपॉन टेन, सबसे छोटा ऊपर सिक्स है इन सबके ऊपर, तो स्मॉलेस्ट हो गया सिक्स अपॉन सेवन। ठीक है, अब आपसे इन दोनों का माइनस पूछा गया, लार्जेस्ट माइनस स्मॉलेस्ट। जब हम फ्रैक्शन का माइनस करेंगे तो you will get three upon seventy, यानी कि जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो क्वेश्चन नंबर फोर आपका ये रहा, which descending order is correct. मतलब जो चार यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रखे हैं, इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है जो अवरोही क्रम में एकदम फिट दे रखा है, एकदम सही दे रखा है। ठीक है ना, अब देखो three by four, two by three, nine by sixteen, five point twelve, इन्हीं चारों वैल्यूज़ को लेके चारों ऑप्शन बनाए हुए हैं। ठीक है ना, कि मैंने क्या किया, पहले ही ऑप्शन के जितने भी यहाँ पे वैल्यू थी सबको डेसिमल में चेंज कर लिया। थ्री अपॉइंट फोर को लिख लिया zero point seven five, nine upon sixteen point five six and two upon three को zero point six six, five point twelve को जीरो पॉइंट फोर वन। ठीक है ना, अब इसमें से इजीली हम पिक कर लेंगे। अवरोही क्रम का मतलब क्या होता है, सबसे पहला यानी कि डिसेंडिंग, सबसे बड़ा पहले आएगा, फिर उसके बाद उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा। तो सबसे बड़ा आपका यहाँ पे कौन सा फ्रैक्शन है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव वाला, बाकी सारी छोटी वैल्यू आ रही है सबकी। जीरो पॉइंट सेवन फाइव आपका बड़ा हो गया। ठीक है, यानी कि थ्री अपॉइंट फोर जहाँ भी ऑप्शन में होगा वो आपका सही हो जाएगा। थ्री अपॉइंट फोर आपके दो ऑप्शन में मैच कर रहा है। अगले टर्म की तरफ और चलेंगे हम, फिर देखेंगे हम जीरो पॉइंट सिक्सटी सिक्स इसके बाद आएगा, यानी कि two by three, three upon four, two by three, यानी कि ऑप्शन वन आपका मैच कर गया। बाकी सारी आपको मेजरमेंट लिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। तो three upon four, two upon three option one आपका सही हो गया। इसी तरीके से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इन्हीं को लेके आप प्रिपरेशन आप अपनी कर सकते हो, ठीक है ना। बाईस में भी ऐसे ही क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो ये रहा, which number does not comes between minus का five upon six and seven upon eight. Minus five upon six और सेवन अपॉन एट के बीच में से इन चारों ऑप्शन में से कौन सा वैल्यू आपका नहीं आता है। करने का तरीका आपका वो भी है, डेसिमल में आप कन्वर्ट कर लीजिए सारी वैल्यूज़ को और ऑप्शंस को, फिर आप चेक कर लीजिए। मैंने यहाँ पे क्या किया, दूसरा मेथड मैंने अप्लाई किया है। मैंने क्या किया, इन दोनों का एलसीएम ले लिया, ट्वेंटी फोर आएगा, दोनों के जो डिनोमिनेटर है ट्वेंटी फोर बना लिए। फाइव अपॉन सिक्स का ट्वेंटी फोर बनाएंगे तो फोर से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे minus twenty upon twenty four. Seven upon eight का डिनोमिनेटर ट्वेंटी फोर बनाएंगे तो थ्री का मल्टीप्लाई ऊपर, थ्री का ही आपको नीचे करना पड़ेगा, यानी कि twenty one upon twenty four. ऐसे ही चारों ऑप्शन को भी मैंने ट्वेंटी फोर में ही कन्वर्ट कर लिया, ठीक है ना। तो ट्वेंटी फोर में जैसे हम कन्वर्ट करेंगे तो हमें देखने को मिलेगा, आपसे पूछा गया कौन सा ऑप्शन है जो यहाँ नहीं आएगा। जैसे ही हमने ऑप्शन डी में ट्वेंटी फोर इसका डिनोमिनेटर बनाया, यानी कि टू का मल्टीप्लाई ऊपर टू का नीचे किया, तो ये आ गया माइनस का ट्वेंटी टू। जो हमारे फ्रैक्शन की जो रेंज आ रही है वो आ रही है माइनस ट्वेंटी से लेके प्लस के ट्वेंटी तक, और जो ऑप्शन डी है उसकी जो ऊपर जो न्यूमरेटर की रेंज आ रही है माइनस ट्वेंटी टू, यानी कि वो तो यहाँ के आएगा ही नहीं, यहाँ तो लाई करेगा ही नहीं, क्योंकि माइनस ट्वेंटी है और ये आ रहा है माइनस ट्वेंटी टू, यानी कि जो ऑप्शन डी है वो आपका यहाँ पे एलिमिनेट हो गया, यानी कि ऑप्शन डी इज करेक्ट। आप चाहे डेसिमल में भी कन्वर्ट करके इनको देख सकते हो, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे दो हज़ार बाईस में पूछा गया है और ऐसे ही क्वेश्चन फिफ्टीन सेवनटीन में भी पूछे जा गए हैं। और मैंने सिर्फ ये कुछ क्वेश्चन जो पिक किया है ना वो दो हज़ार बाईस का रिसेंटली जो आपका एग्जाम में आया हुआ है। तो क्वेश्चन में x का वैल्यू फोर अपॉन सेवन, वाई का value minus eleven upon fifteen, then reciprocal of x plus y कितना आपका होगा। तो क्वेश्चन में बोला गया एक्स और वाई की वैल्यू दोनों दे रखी है, ठीक है ना। उन दोनों का पहले आप एडिशन निकालिए, एडिशन करने का जो भी वैल्यू आएगी ना उसका रेसिप्रोकल यानी कि व्युत्क्रम कितना होगा वो आपको बताना है। जैसे ही हमने x प्लस वाई दोनों फ्रैक्शन को ऐड किया तो ऐड करने के बाद हमें मिलेगा माइनस का seventeen upon one hundred five. इसका रेसिप्रोकल यानी कि न्यूमरेटर ऊपर डिनोमिनेटर नीचे चेंज हो जाते हैं प्लेस, तो माइनस का one hundred five upon seventeen जो ऑप्शन है वो आपका बी यहाँ पे सही हो गया, ठीक है ना। उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन दो हज़ार बाईस का ये क्वेश्चन है, क्योंकि ऑनलाइन जो एग्जाम हो रहे थे हर एक उसमें उसमें इवनिंग मॉर्निंग ऐसे क्वेश्चन होते हैं आपके जो एग्जाम होते हैं हर एक सेट में आपके अलग अलग क्वेश्चन थे, तो दो हज़ार बाईस के ही मोस्टली मैंने पिक कर लिए क्वेश्चन इसमें, ठीक है ना। तो three whole one by seven divided by minus three किसके इक्वल होगा CTET 2022 का क्वेश्चन। पहले मैंने क्या किया, मिक्स को चेंज किया, सेवन थ्री से ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और twenty two upon seven, divide का साइन माइनस थ्री अपॉन वन में, इसके नीचे कुछ नहीं होता वन मान लेते हैं। जब भी हम डिवाइड का वैल्यू हम जब सॉल्व करते हैं ना तो एक काम हम जरूर करते हैं, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होता है, डिवाइड का साइन हटाते हैं, मल्टीप्लाई लगाते हैं, नंबर का रेसिप्रोकल थ्री नीचे वन ऊपर, ठीक है ना। अगर कट हो रहा है तो कट कर लेते, कट हो ही नहीं रहा तो ट्वेंटी वन का वन के साथ twenty two, twenty two into one twenty two minus का twenty two divided by twenty one, यानी कि जो ऑप्शन है वो आपका डी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। अब ये पेपर टू है तो लिटरली आपसे थोड़े से तो टफ क्वेश्चन आपसे पूछे ही जाएंगे पेपर वन के अकॉर्डिंग। ओके, यदि बोला गया क्वेश्चन में two whole one by four और minus one whole two upon three के अंतर के फोर अपॉन थ्री को, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस करो, जो भी डिफरेंस आएगा उसका फोर अपॉन थ्री, यानी कि four upon three of two whole one by three minus one by three. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सेवन अपॉन नाइन आ रहा है, ठीक है ना। सिमिलर यही कंडीशन आगे दे रखी है, two whole one by three और one whole two by seven के अंतर, यानी कि इन दोनों का आप माइनस करिए, जो भी माइनस करके आएगा उसका one by two, one by two of two whole one by three minus one whole two upon three, जो भी निकल के आएगा यानी कि इलेवन अपॉन ट्वेंटी वन, उन दोनों का जो योग है वो कितना आपको मिलेगा। तो इसका आ गया सेवन अपॉन नाइन, इसका आ गया इलेवन अपॉन ट्वेंटी वन। तो जब आप ऐड करोगे प्यारे बच्चे you will get eighty two upon sixty three, जो ऑप्शन है आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को अच्छी तरीके से रीड करिए, आप सॉल्यूशन देख ही यहाँ पे सकते हो, ठीक है ना। तो seven upon nine plus eleven upon twenty one, इसका आ गया था सेवन अपॉन नाइन, इसका आ गया इलेवन ट्वेंटी वन, दोनों को ऐड किया, जब ऐड करोगे तो eighty two upon sixty three आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर नाइन की। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। तो ये क्वेश्चन आपसे दो हज़ार सोलह में और ट्वेंटी टू और फोर्टीन और ट्वेंटी वन में, मतलब डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ के साथ क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। ये जो पिक किया मैंने दो हज़ार सोलह से यहाँ पे पिक किया हुआ है, ठीक है ना। तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन इसमें सही है। तो मैंने पहले ही ऑप्शन से कैलकुलेशन स्टार्ट किया, वन बाई टू को मैंने लिखा zero point five, one by six को मैंने डिवाइड किया तो मुझे मिला जीरो पॉइंट वन सिक्स, यानी कि ये सिक्स, ये वन, जीरो पॉइंट वन हो गया और जीरो पॉइंट फाइव हो गया। अब इन दोनों में वैल्यू बड़ा कौन सा है, जीरो पॉइंट फाइव है, ऑब्वियस सी बात है। तो जीरो पॉइंट फाइव जो है वो आपका वन बाई टू का होता है, तो one by two is greater than one by six, यानी कि पहला ही जो ऑप्शन है वही मेरा सही हो गया, बाकी और को चेक करने की कोई भी यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे, ठीक है ना। तो देखिए इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे CTET पेपर टू में फ्रैक्शन से पूछे जाते हैं। इससे पहले मैंने डेसिमल की भी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। प्लीज़ जो बच्चे हमारे साथ न्यू जुड़ रहे हैं, प्लीज़ सबसे पहले आप एक काम करिए, चैनल का जो बेल आइकन है उसे आप ऑन कर दीजिए, जिससे क्या होगा आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन होगा ना प्रॉपर आपको टाइम पे मिलता रहेगा। तो बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन की। आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, find the product of five upon nineteen and its additive inverse. Question में बोला गया है फाइव अपॉन नाइनटीन और उसके यूज प्रतिलोम का जो प्रोडक्ट यानी कि गुणनफल जो आएगा वो कौन सा होगा, यानी कि एडिटिव इनवर्स। एडिटिव इनवर्स को हम योज प्रतिलोम बोलते हैं। एडिटिव इनवर्स का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे आपको फ्रैक्शन दे रखा है फाइव अपॉन नाइनटीन, इसका जो एडिटिव इनवर्स होगा वो क्या होगा, सेम इसी वैल्यू को माइनस में आप लिख दीजिए, वो आपकी एडिटिव इनवर्स हो जाती है। मैंने क्या किया, फाइव अपॉन नाइनटीन का पहले एडिटिव इनवर्स निकाला, यानी कि प्लस में होती तो माइनस हो जाता है, अगर ये वैल्यू माइनस में होती माइनस फाइव अपॉन नाइनटीन तो इसका एडिटिव इनवर्स प्लस में आता, बट फाइव अपॉन नाइनटीन है, इसका एडिटिव इनवर्स हो गया माइनस का फाइव अपॉन नाइनटीन। इन दोनों का ही आपको प्रोडक्ट आपसे पूछा गया, यानी कि minus twenty five upon three sixty one, जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ पे करेक्ट हो गया। तो आज का ये सेशन आज हमारा कंप्लीट हुआ। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसी तरीके के पेपर टू CTET में मैथ के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। CTET ही मैं हर बार बोल रहा हूँ, पेपर टू चाहे आपका सी BTET का हो, UPTET हो, किसी का भी हो, आपको ऐसे ही क्वेश्चन वहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video.